कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आईगी आप दस तक गिनना दस दिन एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस और दस दिन के अंदर इन तीन प्रदेशों में किसान का कर्जा माफ हो जाएगा जुटा है तेरा वाच है टेरा वाच य। ए हमी व 주는 finance वार्टी को सब्सक्राइब करना चाहता है मिलकर वाइदा करना चाहता है हम साथ रहेगे मिलकर आपके इसों की रक्षा करेंगे और इसे काम करें आज देश में जो मुझे सरकार है उसको परिवस्चत करने के लिए सब मेहनत करेंगे देश को बदलाव की जड़ा है हम आ रहे हैं मिलकर आप लोगों की हिता रक्षा करने की और यह वाइदा मैं आपको करना चाहता हूँ देखे जब चुनाव आता है तो वादों की जड़ी सी लग जाती है वोट पाने के लिए पार्टियों में होड लग जाती है चुनाव के बाद जब सरकार बन जाती है तो फिर अंदाज यह होता है कि वादे हैं वादों का क्या इन ही वादों को लेकर मोदी सरकार के मंतरी है नितन गटकरी बड़ा बयान उन्होंने दिया गटकरी ने कहा अगर सपने पूरे नहीं होते तो जनता पिटाई भी कर देती है तो सम्विधान की शपत में यही आज का मुद्दा सवाल बड़ा सीधा 2019 में कौन पिटेगा 2019 की दौड में हर दिन नए बयान पर बवंडर इस बार फिर गटकरी के बयान पर राजनीती गर गटकरी बोले सपने पूरे नहीं हुए तो पिटाई भी करती है जनता कि सपने दिखाने वाले लोग देता लोगों को अच्छे लगते हैं पर दिखाये वे सपने अगर पूरे नहीं किये तो जनता उनकी पिटाई भी करती है इसलिए सपने वोई दिखाऊ जो पूरे होता है गटकरी के बयान को लेकर बीजे पी पर विरोधियों का कटा अक्ष भारती जनता पार्टी के पूर वरास्ति अद्धिस नितिन गटकरी जी उनने एक जॉइनिंग कारकरब में कहा कि वह वाईदे सोच समझ के करना चाहिए अब जनता पूछती है पंद्रालाग दस करोन रोजगार अच्छे दिन यह सारी जो वाईदे किये थे भाजपा ने अब जनता पूछने लग यह सब हो तो उसी संदर के उनने का था वाईदे वही करने चाहिए जो पूरे फुसके वर्णा जनता पी थी बीजेपी बोली कॉंग्रस के नेताओं के लिए गटकरी ने दिया बयान उनकी इशारा सिधे तोर पर कांग्रेस की तरफ है जो कांग्रेस के आजकल एक बड़ा बयान देने वाले बहदोर एक नेता है जो महा भारत में उत्तर कुमार से कम नहीं है बड़े बड़े बयान देने में माहिर है लेकिन कुछ करने के लिए सक्षम नहीं है सपने दिखाने में कोई भी पार्टी पीछे नहीं 2019 में कौन पिटेगा देकर चुनाव में किये वादों को लेकर हर पार्टी एक दूसरे को घेरने की कोशश करते हैं आरोप ये लगते हैं कि जो वादे किये गए थे वो निभाए नहीं गए अब आपको बता देते हैं कि चुनावी वादों को लेकर जो देश का संविधान है वो क्या कहता है दरसल चुनाव में क्या वादे किये जाएं चुनाव में क्या वादे ना किये जाएं इन तमाम बातों को लेकर सीधे तोर पर तो संविधान में कोई जिक्र है नहीं लेकिन इस सम्विधान की मूल भावना ये कहती है कि चुनाव में जो भी वादे किये जाएं वो फिर पूरे जरूर हो 2015 में आपको याद होगा सुप्रम कोर्ट ने सवाल उठाया था क्या कानून में ऐसा कोई प्रावधान है जिसके जरिये पार्टियों से चुनावी वादे पूरे कराए जाएं तो आज यही समविधान का दायर है जिसके तहट हम चर्चा करेंगे और आज की इस चर्चा में खास मेहमानों का पैनल जो इस पक्ष रखनी के लिए हमारे साथ मौजूद है पार्टी की नेता आलोक कुमार इसके अलाबा वरिष्ट आलोक शर्मा जी माफ कीजे का हमारे सा जुड़ेंगे हम यह चर्चा शुरू करें उससे पहले खास गुजारिश हमारी अपने महमानों से है एबिपी न्यूस पर महमानों से गुजारिश है कि वो मुद्दे से जुड़े अपने तर्क रखें ऐसी बातें ना करें जिससे किसी की भावनाय आहत हो क्योंकि देखि है कि बीजेपी की तरफ से शाजिया LBP हमारे साथ जुड़ जाएं लेकिन उससे पहले हम सीधे रुक कर लेते हैं वरिश्ट पत्रकार आशुतोष इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आशुतोष बीजेपी कह रही है कॉंग्रेस के लिए नसीहत कॉंग्रेस के रही है तीके रुमाना दो चीज़े हैं पहली बात तो यह है कि गटकरी जो बयान दे रहे हैं उसके गहरे राजनितिक नितार्थ हैं और वो कहीं न कहीं 2019 का जो पार्लिमेंट का चुनाव है उससे जुड़ा हुआ है गटकरी ने कोई पहली बार इस तरीके का बयान नहीं दिया है गटकरी ने इसके पहले इंदरागांदी के तरीफ की थी उन्हों कहा थे वो एमपावर्मिंट के एक प्रतीक हैं पंडी जवाला लहरू के बारे में उन्हों ने इस तरीके से तरीके से तरीफ की बात की थी। का जो है वो अनात होती है और उसकी जिम्मेदारी जो है वो लेनी चाहिए लोगों को तो ये जो बयान है ये बयान जब दोहजार तोर पर मानना है कि गटकरी 2019 के लोकसवा चुनाव में जहां ये कहा जा रहा है कि तिर्शंग को लोकसवा होगी हंग पार्लेमेंट होगी उसमें जो मौझूदा परिस्चिती बनती है जहां गटबंदन की सरकारों के बारे में अटकले लगाई जा रही हैं वहां अपनी पोजिशनिंग करने के लिए वो कर रहे हैं अगर उसको दूसरे संदर्वों में कहें चुकि मैं जानता हूं कि गटकरी और दुनिया जानती है कि गटकरी का आरेस से उसमें ना हो तो सवाल यह कहीं कोई प्लाइन बी तो नहीं है अगर बोदी जी गटबंदन की राजनीती में असफल होते हैं या पूरी तरीके से बहुमत नहीं ला पाते हैं आप तो बड़ी बाप कहरें कि यह जो बयान नितन गटकरी की तरफ से निकल कर आ रहा है उसे सि बलकि उसे RSS के प्लान B के तौर पर भी देखा जाना चाहिए ये नजरिया जो वरिष्ट पत्रकार आशुतोष यहां पर रख रहे हैं जेडियू की तरफ से राजीव रंजन जी आप सेहमत हैं आशुतोष के इस नजरिया से लेकिन सबसे पहले तो नितिन गटकरी जी ने जो कुछ भी कहा है उन्हों पूरी तरह से कॉंग्रेस के खिलाफ है और कॉंग्रेस ने देश को जो पचास वर्सों का शासन दिया जिसमें छे उनकी खुद की सरकारे और चार गडबंदन सरकारों की कॉंग्रेस ने अगुआई की और देश के कई ऐसे अंसुल्जे सवाल हैं जिन सवालों के समाधान की जिम्मवारी नरेंद मोदी जी के कंधे पर है तो हमारा ये मानना है कि सपने दिखाने का काम कॉंग्रेस ने किया मिस्री मती इंदिरा गांदी ने भी उस दौर में गरीबी हटाओ की बात कही और मिस्टर क्लीन के तौर पर जब राजीव गांदी की पहचान बनी उस समय बोफोर्स की जो कालिक लगी कॉंग्रेस पर तो फिर कॉंग्रेस को पैदल होना पड़ा और हमारा ये यकीन है जो कुछ भी गटकरी जी ने कहा है वो यूपी और कॉंग्रेस की सरकारों के नौन परफॉर्मेंस को लेकर कहा है कि अगर मैं आपकी बात से राजी नहीं हूं क्यूंकि बीजेपी की कौंशे नेता को आपने देखा है जो कॉंग्रेस के उपर हमला करे और इतने नरम अंदाज में करे इतने ढखे छुपे अंदाज में करे ऐसा लिहाज आपको कब नज़र आ गया और किस बीजेपी के नेता के हमले में नज़र आ गया जो कॉंग्रिस को इतना बचा कर उस पर हमला करे राजीव रंजन जी यहां तो खुला खेल फरुक अबादी खेला जाता है सर 1947 जवार लाल नेरू से लेकर राहूल गांधी और अब तो प्रियंका गांधी को लेकर भी यही बीजेपी के नेता कैसे कैसे बयान दे रहे हैं परसो भी मेरी आप से बात हुई थी याद है ना आपको सर बताइए देखे आपके सवाल के दो इसे हैं पहले इसे का जवाब यह है नितिन गटकरी जी कभी बहुत आकरामक और तलक शब्दों का प्रयोग नहीं करते हैं आप अर्काइब में जाईए और उनके बयानों को देखिए उन्हें अपनी बातों को रखने का उनका अपना एक तरीका है वैसे नितिन गटकरी जी के सिवाई इस बयान का विस्टेशन कोई भी नहीं कर सकता है लेकिन जो कुछ हम समझ सकते हैं उसके आधार पर हमारा यह मानना है कि यह कॉंग्रेस के खिलाफ है और कॉंग्रेस को निश्चित तो पर इसका जवाब देना चाहिए आईए आलोग जी जवाब दीजे यह कॉंग्रेस के खिलाफ बयान कॉंग्रेस को आई ना दिखाने वाला नितिन गटकरी का बयान आप लोग जबर्दस्ती है इसे बीजेपी पर डिफलेक्ट करें आलोग जी देश की राजनीती में कोई बचकाना नहीं है और नहीं गड़करी जी कोई नौसिखिये हैं अगर उन्हेंने कॉंग्रेस के लिए कहा था और बीजेपी के लिए नहीं कहा था उनके पास तमाम प्लेटफॉर्म मौजूद थे वो आकर सफाई दे देते लेकिन उनकी तरफ स सफाई नहीं आई सफाई देने के लिए जेडियू के लोग सामने आ रहे हैं दुरभाग ग्यपूर्ण है और बिल्कुल जेडियू के हमारे साथी ने कहा के बिल्कुल कॉंग्रेस के लिए हैं मैं उनसे पूछना चाहता हूँ 15 लाख आएंगे मर जमान मर किसान बहुत हु हुआ महगाई का वार 50% किसानों को मौावजा और उसके बाद 700 पेज का एफेड़ेविट सुप्रीम कोट में के हम ये 50% किसानों को नहीं दे सकते जुमले वाली बात शायद हमिच्छा जी ने कही होगी वो कॉंग्रेस के लीडर है उन्होंने कहा धारा 370 अटाएंगे ये इसने आपको उन्हों ने हटा दिया लोगी अपने बयान से अपनी ही सरकार को मूदी सरकार को कड़कर में खड़ा कर रहे हैं देखिए बहुत सारे कॉंग्रेसी हमारे जो मित्र हैं वो बहुत कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से वो इस पूरी बात को एक राजनितिक रंग दे लेकिन हम सब जानते हैं और इससे पहले भी नितिन जी ने अपने ही वक्तत्वों पर बखा है कि ये दुश प्रशार होता है और ये विपक्ष इसका इस्तिमाल करता है और हम सब जानते हैं कि किस कॉंटेस्स और किस संधर्ब में उन्होंने बात कही है उन्होंने अपने बारे में बताया कि जो उन्होंने प्रॉमिस उनकी है उन्हीं उनकी डिलिवरी है जिन जिन बातों को उन्होंने प्रॉमिस किया है वो उन्होंने दिभाया है और उन्हों अब बिचारे कांग्रेसियों को समझ जानी रहा हैं कि ऐसे स्टार परफॉर्मर भाजपा के एजने शाजिया सवाल सुनेगी कि बयाल को भाजपा के खिलाफ कैसे इस्वाल क्या जाएं तो भिचारे वो इस्वाल कर रहे हैं सवाल तो सुन लिजे सवाल तो सुन लिजे अपने ही काम देख रहा हुने आपनी पीठ जी बिल्कुल जवाब दीजे जवाब दीजे ये एब दिजे जवाब देदु में प्लीस जवाब दीजे जवाब देदु में रुमाना जी आपका भाशन अगर खतम हो गया हो तो मैं जवाब भी देती हूँ अगर आप अपने जवाब रखेंगी तो बेटर रहेगा सुनिये सुनिये रुमाना जी थोड़ा एक मिनट भाशन आपने रोख दीजे सुन लीजे नितिन गटकरी जी ने हमारा जवराश्तिरी अजिवेशन हुआ है उसमें प्रदान मंत्री और अमिशास जी ने और सारे सीनियम मिनिस्TERS ने बात रखी है जिसका फीम है अपकी बार फिर मोधी सरकार उसमें नितिन गटकरी जी ने अपने काम के बारे में और मोदी जी के काम के बारे में इस सरकार के बारे में क्या-क्या कहा है सब के सामने है वो और ये जो कॉंटेक्स है जिसको आप इसके तीन बाक ही उठा कर बोल रही है आप पूरी सीज को सुनिए उनकी जो इतना इतफाक रखते है तो हम लोग भी बच्कानी बातों से बचे और जूट मूड के नौन इश्यू को इश्यू ना बनाए नहीं मैम नहीं ऐसे नहीं हो सकता ना गटकरी जी अपनी पीट थपत पा रहे है नितिन गटकरी के रहे है मैं सपने नहीं दिखाता उन्होंने एक बार भी नहीं का कि मेरी सरकार सपने नहीं दिखाती क्यों नहीं का उन्होंने ये क्या मोधी सरकार सपने दिखाती है उन्होंने क्यों नहीं का ये उन्होंने अपनी पीट क्यों थपत पाई जवाब दीजे जवाब दीजे माडम इस मंच से आपको क्या लगता है इतने बचकाने नेता है नितिन गटकरी ना सिखिया नेता है नितिन गटकरी नितिन गटकरी समझ नहीं रहे हैं वो क्या कह रहे हैं और उनके बयान से किस तरीके के राजनितिक तोर पर सवाल खड़े हो इस बाट को इससरा चाहिए जब कि हम लोग सब कह रहे हैं कि वह कॉंग्रेस से खिलाब बोल रहे हैं और वह भाजपा के सीनियर मंतरी हैं आपको लगता है वह अपना गुरगान करेंगे बहुती सीनियर लीडर है कि वह सरकार की बुराई करेंगे उनको ऐसा को बहाना मतलब आप मजाथ है किसी तरह का की क्या तो मुझे लगता है कि एक नौर मुद्दे को बुद्दा ना बनाया जाए और लेकिन नितन जी ने जो सवाल पूछा है वह बहुत जरूरी है और राजस्थान में हम अलोड़ी देख रहे हैं मुद्धिर प्रदेश में देख रहे कोई पर ले यह कंगरेस पर्टी के लगए नि मैंने फिलकुल नीगा पिलकुल ने उपजेकर रही है मैंने बिलकुल नीका आप तु नहीं आप रवाना ना कि जए गरत ब्याद है आप जवाब सुन लिए शाजी अर्मी जवाब सुनीए जवाब सुनें आपके सवाल के रहा है आईे आलोक जी आए आईे आज सिच्वेशन यह है कि आप डिलीवरी का टाइम आया है आज इनके मंत्री ही कह रहे हैं कि वाइदे वो करने चाहिए जो पूरे हो सके आज सिच्वेशन यह है कि केंद्र का एक वरिष्ट मंत्री और जो भाजपा का पूर्व अध्यक्ष है वो भाजपा को आएना दिखा रहा है और अभी तक वो व्यक्ति वो मंत्री सुद हुशन सभाइद्ट के लिए का लिए को ओडे छी बिल उन्के जल्होता ने सब्सक्रके लिए कि एधिकर और उसका कारण है कि लिए वाईनें से कभी भीए नहीं सबसे बड़ा जंबो मंक्री मंदल है एक भी नारा एक भी वाइदा एक भी सफना पूरा रहे हैं और बीज़पी की तरफ से कॉंग्रेस की नाकामिया गिना ही जा रहे हैं ठीक है ठीक है मैं चर्चा आगे बढ़ाती हूं समाजबादी पार्टी के नेता से हमारा संपर्क नह करेंगे आशुतो जो शाजिया इल्मी क्या रही है आप कितना सहमत शाजिया इल्मी से लेकिन जो गटकरी जी पिछले दो तीन महीनों से लगातार बोल रहे हैं और खास्तार पर जो ने बोला था कि अगर पार्टी के MLA और MP काम नहीं कर रहे हैं तो उसकी जम्मेदारी पा लिए की जान नहीं था जब उन्होंनि ये कहा की बेरोजगारी बढ़ रही है हम नौकरी नहीं दे पा रहे हैं तो कॉंघर से पर चसा नहीं मार क्वार रही हूए जर्णतार पर शब्र-पार की बढ़ रहा है क्योंकि वह जानते ए उनके निशाने पर कौन जो और दो 2014 के बाद से किसने सपने दिखाए किसने का कि 2 करोड नौकरियां हम हर साल देंगे किसने कहा कि हिंदुस्तान पाकिस्तान और चाइना को सबक सिखा देगा और पाकिस्तान कई चुकड़े हो जाएंगे किसने कहा तो उस संदर्व में इस बयान को देखना चाहिए और एक बात म मिलती है तो ये भाजपा के वरिष्ट नेता जो एक जमाने में पार्टी अध्यक्ष बनने के उम्मिद्वार थे जो डिफेंस मिनिस्टर रह चुके हैं वो अपने भाशन में मोदी जी का जिक्र नहीं करते हैं गटकरी की तारीफ करते हैं और ये कहते गटकरी जीसे में प्र चर्चा कर रहा है फिर नितन गटकरी का ये बयान क्यों माना जाए कि कॉंग्रेस के लिए है या बीजेपी के लिए है ये तो सभी के लिए है ना रोमाना जी हिंदुस्तान की आजादी के बाद जो गुजिष्टा वक्त गुजरा है उन गुजरों उन गुजरे हुए वक्त की तुलना करने वाले और देश के सामने एक बहुत भारी भरकम संकल्प पत्र देने वाली भारतिय जन्ता पार्टी है और संकल्प पत्र इतना बड़ा है कि अब अगर उसको कहीं से ढूंड कर निकाले और पढ़ना शुरू करें तो जो 6 बचे दिन हैं सरकार के वो सिफ संकल्प पत्र पढ़ने में ही गुजर जाएंगे नितिन गटकरी जी ने निश्ची तोर पर सरकार को आइना दिखाने का काम किया है इसलिए दिखाने का काम किया है क्यूंकि अब वो भी समझते हैं इस बात को भारतिय जन्ता पार्टी के उच्च पद पे रहे हैं सीनियर मंत्री हैं जानते हैं कि अब ये 2014 नहीं है अब भारतिय जन्ता पार्टी के मंचों से सवाल करने का उसर नहीं होगा अब सवाल के जवाब देने होंगे बेरोजगारी का सवाल हो किसानों का सवाल हो महिलाओं की सुरक्षा का सवाल हो आंतरिक सुरक्षा का सवाल हो और People Democratic Party जैसे जो आतंकियों के प सपने दिखाए थे वही सपने तूटे हैं और 19 सपनों पे आधारित 2019 का चुनाओ है तो निश्ची तौर पर नितिन गटकरी जी ने सीधे तौर पर नरेंद्र मोरी जी को और उनकी सवाल को आने लिखाने का का नहीं हो और उसी हिसाब की तरफ ये नितन गटकरी का इशारा सपने पर नितन गटकरी का चुनाओ है की बात को लेकर मैं भी शुरू कर सकती हूं नितन गटकरी जी हमारी सरकार का एक एहम और बड़ा हिस्सा है उनका शांदार जबर्दस योगदान है उन्होंने जो काम कर दिखाया है उस सब देख रहे हैं वो सालों साल में हुआ नहीं है जब वो अपने काम की बात करते हैं वो भारत सरकार के काम की बात करते हैं और हमारी पार्टी की बात करते हैं और किसी भी तरह से उनके बयानों को पहले भी तोड मरोड के दिखाया गिया है क्योंकि कुछ लोग जो अपने को पत्रकार कहते हैं उनका कामी है भाश्वा के खिलाव जहर उगलना और हर बात को जिसका नितिन गटकरी ऐसे कुझाइश क्यों चोड़ देते हैं शाजिया इल्मी कि आप मों को चानल चानल आकर सपाई देनी पड़ती है यह विपक्ष अरे में बता बात खतम कर लू मैं आप बने बुलाया मुझे को चानल चानल नहीं आना था आप लोग ने क्यूं क्यूं मुझे को चानल चानल उसके बात आप आप आ जाहिए माइग जाहिए लाप लुगां रहा पाने लगाने अई आपको रुमाना जी आपको राश्यकोस को तो ते जस्थ ही उलालू जी परफार्मांग नज़र आते हैं आप लोगों को तो राहुल गांदी परफॉर्मन नजर आते हैं आप लोगों को तो सिमायवती बेंच जी परफॉर्म करती भी नजर आती है या फिर केजरीवाज जी तारे नॉन परफॉर्मन्स का दुश्रे आप भाश्पा को देंगे जिए जिए गरीदी हटाओ आंदोलन का नारा देने परोगों को तो वसके करवाज के संदर्ब यह बाश्पा के खिलाएगर आप अपको बुरी लग रही हो बाद क्यूंकि आप तो जहर उगल नहीं हैं और आशोतोर जी कुए कॉई संदर्ब यहां पे वो तिर में आप दुनिया की सब्से बड़ी पार्टी के निमाइन्दे के तोड़ पर यहां पर बैठी हुई है और आपके से पार्टी ने कर पारें हैं इसमलजे से आप बहुत पर्सेनली अटाइक करेंगे मेरे खाल से इसको आपकी पर्टी भी अप्रूब यह ऊप्ते करेंगे बिद्ध बात किज़ों से इतना चिड़िया बाला कि यह इस वी सवाथ कि आपको जबात देना होगा इस बार उसकी क्या तरी आरी आरे कि मैंने यह सीधा सवाल आप से पूछा आप तेजस्टी, मायवती और कहा कहा पहुशने लगी, मुझे पॉसनल अटाइक करने लगी है अगर आशुदोष जी की बात को सर्वपरी मान रही है ठीक है, हम आगे पढ़ते हैं, कॉंग्रेस का निजरिया लेते हैं, आलोग जी, शाजी अल्मी को जवाब आपी दीज़े सर् ठीक है, मैं समझता हूँ के आप और आशुदोष जी बहुत दोनों खुश निस्बत हैं के आप लोगों को दोनों को अभी तक पाकिस्तान नहीं भेजा भाजपा वालों ने, खैर मुद्दे पर वापस लोटके आते हैं, जो वाइदे हमने किये थे, वो हमने पूरे किये क पूछेगा, आज सवाल ये है, कि आप बार बार कह रहे हैं कि गड़करी जी ने कौंगरिस के लिए कहा, मैं बार बार कह रहा हूँ कि गड़करी जी ने इस पस्टी करन क्यों नहीं दिया उस चीज़ का, कि बहुए एक के बदले दस सर मोदी जी ने थोड़ी ना कहा था, शुष्मा सवराज जी का बयान थोड़ी ना था, तो कॉंगरिस का था, गड़करी जी को कहना चाहिए, कि आप कॉंगरिस ने कहा था कि भारत पाकिस्तान के समस्या को हम एक महीने में निप्टा देंगे, मुझे लगता है कि आज भाजपा सवालों से भाग रही है पूरी प्रजपी के अधान मंत्री पद का कैंडिडेट कौन होगा, मेजोरिटी अगर नहीं आएगी, तो ये बयान वहां पर इशारा कर रहा है, मोदी वर्सिस घड़करी शुरू हो गया है, ये पोस्चेरिंग आपको लग रहा है कि ये पोस्चेरिंग हो रही है, क्योंकि जिस अब देखिए सबसे पहले गड़करी जी के बयान पर कॉंग्रेस इतनी उचाहिए तो मेरी समझ के बाहर है गड़करी जी ने इसमें अपनी पार्टी अपने सर्कार आपने सरकार के मुखिया के बारे में कौन से शब्द कर जिससे कॉंग्रेस को यह लगता है कि भारतीय जनत पाटी के अंदर का अंतरकला है मुझे लगता है उन्हें स्विकार करना चाहिए उन्होंने देश के लिए अगर कुछ नहीं किया है तो गड़करी जी के बयान से अभी भी वो सुद्रे जनिता से माफी मांगे अगर पच्चास वर्सों में देश के जो सवाल है उनको अगर हल ने कॉंग्रेस को बाहर किया अब उन्हें स्विकार करना चाहिए गड़करी जी के बयान के पीछे खड़े हो करके अपनी ठप ठपाने के बजाए देश को बताईए गरीबी आपने हटा दी लोगों के लोगों के जीवन में आपने खुशाली ला दी दुनिया के जिन लगती क्या है उन्होंने कौन से पर्चम ला रहा है वो कहां खड़े हैं और आप कहां खड़े हैं आपको इसका भी तो जवाब देना चाहिए कौन सा देश है जिसकी आबादी पांच गुना बढ़ गई हो और वो देश आज भी लोगतांतरिक तरीके से मजबूती से चल रहा हूँ मैं जोटते ही बोलता हूँ मैं बिल्कुल डंके के चोट पर सब्सक्राइब हूँ मैं चुका होती रहा है जोटते हैं चलते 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 मेरा एक सवाल अंतिम सवाल आशुतोष से अशुतोष इसी साल करना तक के अंदर मंत्री हैं उनकी तरफ से एक आक्रा ये पेश किया गया कि बई दिसंबर में उन्हें आक्रा पेश किया विधानसभा को बताया कि बीते साल के आकर तक एक हजार से भी कम किसानों की कर्ज माफी हुई है तो कुल मिलाकर वादे करना वादे पूरा ना करना ये तो हर सरकार हर पार्टी अपनाती रही है हतकंडे तो ऐसे में इसमें सिर्फ एक पार्टी की घेरबंदी के तौर पर क्यों देखा जाए ये तो आईना दिखाने वाला काम हो गया ना जो करते आए नितन गटकरी पहले भी दिखे पहली बात तो यह है कि कॉंग्रेस पार्टी तीन विधान सभाव में जीती है उसने वहाँ वायदे किये हैं और जब लोकसभा के चुना वोट पढ़ेंगे तो वहाँ यह चीज मैटर करेगी कि जो कॉंग्रेस की सरकारों ने डिलिवर किया या डिलिवर नहीं किया अगर डिलिवर नहीं करेंगे तो जनता उनको भी सवाल का जबाब देगी लेकिन 2019 का चुना लोकसभा का चुना हुए देश के परधानमंतरी चुनने का साल है और जो पिछले पांच साल बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का इस चर्चा में हमारे साथ चामिल होने के लिए देखिए अब जो बिसाज बिची हुई है वो 2019 के लिए बिची हुई है और ऐसे में जितने बयान आ रहे हैं जाहिर सी बात है उन्हें 2019 से ही जोड कर देखा जाएगा और ऐसे में नितन गटकरी का ये बयान आना पबलिक सब पहचानती है जुन्होंने वादे नहीं निभाए उनको सबक सिखाना भी जनता जानती है